magh mahatmya का इक्कीसवां अध्याय। अगण्य तथा गंधर्व कन्या को जब श्राप मिला तो वेद निधि ने कहा, हे ऋषिवर, आप इन बालकों के मुक्ति का साधन बताएँ। इनकी प्रेत योनि किस प्रकार नष्ट हो सकती है? लोमेश ऋषि बोले, एकमात्र उपाय यही है कि यह magh snan करें। magh snan से ही तीर्थ स्थान पर किए गए पाप तथा श्राप नष्ट होते हैं। magh snan में महान शक्ति है। यह पवित्र मास है। इस मास में स्नान करने से ही निश्चय ही मोक्ष प्राप्त होता है। प्रयाग संगम में magh snan मोक्ष दिलाता है। बद्रीवन में भी magh snan से मोक्ष होता है। नर्मदा के जल में magh snan करने से पाप व दुखों का नाश होता है तथा वह शिवलोक को प्राप्त होता है। यमुना में किया गया magh snan पाप मुक्त करके सूर्य में पहुँचता है। श्री गंगा जी का magh snan विष्णु लोक प्राप्ति का श्रेष्ठ साधन है। तृप्ति, सरयू, गंडक, सिंधु, चंद्रभागा, कौशिकी, गोदावरी, भीम, पयोष्णी, कृष्ण, वाणिका, कावेरी, तुंगभद्रा आदि समुद्र में मिलने वाली नदियों में स्नान करने वाला पाप से मुक्त पाकर स्वर्ग को जाता है। कुरुक्षेत्र में स्नान करने वाला इंद्रलोक को प्राप्त होता है तथा देव सरोवर में स्नान करने से उत्तम फल की प्राप्ति होती है। हे विप्र, प्रत्येक नदी में स्नान करने का फल अति उत्तम है। इस स्नान से देवताओं की देह प्राप्त होती है। गोमती में स्नान से मोक्ष की प्राप्ति होती है तथा हेमकूट, महाकाल, ओंकार, परमेश्वर, नीलकंठ, समुद्र आदि में स्नान से स्वर्लोक की प्राप्ति होती है। माघ मास में नदियों के संगम पर स्नान करने से अति पुण्य लाभ होता है। प्रयागराज में संगम स्थल पर स्नान बड़े भाग्य से प्राप्त होता है तथा उन्हें सकल संपदा प्राप्त होती है तथा राजसूय यज्ञ के समान फल की प्राप्ति होती है। लोमेश ऋषि ने वीरसेन राजा की कथा और मूर्ख दुराचारी ब्राह्मण की कथा भी सुनाई। वीरसेन कथा इस प्रकार है। पर्वती नगर में प्रसिद्ध राजा वीरसेन राज्य करता था। उसने नर्मदा तट पर राजसूय यज्ञ किया तथा सोलह अश्वमेध यज्ञ किए। प्रत्येक यज्ञ के पश्चात वे ब्राह्मणों को सहस्त्र गौएँ और बहुत सारा सोना और अन्नदान देता था। मूर्ख दुराचारी ब्राह्मण की कथा। वीरसेन के ही राज्य में एक कुल विहीन दुराचारी तथा मूर्ख ब्राह्मण रहता था। वह अत्यंत आलसी था। उसके घर में खेती थी, परंतु वह घर में ही पड़ा रहता था।
एक दिन क्रोध से उसके भाइयों ने उसे घर से निकाल दिया। भाग्यवश वह घूमता फिरता प्रयागराज पहुंच गया। वह माघ मास था। उसने एकादशी सहित तीन दिवस लगातार त्रिवेणी में स्नान किया। उसके पश्चात उसके तमाम पाप नष्ट हो गए। वह घर लौट आया तथा उसकी गणना उत्तम ब्राह्मणों में होने लगी। देवयोग से राजा वीरसेन तथा भद्रक ब्राह्मण की मृत्यु एक ही समय हुई। लोमेश ऋषि बोले, मैंने स्वयं उनकी गति स्वर्ग में देखी। मैं तुम्हें इसी संदर्भ में एक और पुरातन इतिहास सुनाता हूँ। इसके सुनने से पिशाच योनि में स्थित तुम्हारे पुत्र तथा गंधर्व कन्याओं को अत्यंत लाभ होगा। माघ मास महात्म्य का इक्कीसवां अध्याय समाप्त। श्रीमन्नारायण नारायण नारायण भजमन नारायण नारायण नारायण। बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय।